हेलो दोस्तों, bird animation for story class number two में आपका बहुत बहुत स्वागत है। क्लास नंबर वन में हमने सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना सीखा है। अगर आपने क्लास नंबर वन नहीं देखा है तो जाकर हमारे इंस्टाग्राम पर देख ले और सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर ले। वैसे आपको Animate CC 2021 इंस्टॉल करना है। अगर आपके पास विंडो सेवन एट या फिर ओल्ड विंडो टेन है तो ऐसे में आपको Adobe Flash C X six software को इंस्टॉल करना है। तो दोनों ही सॉफ्टवेयर एक ही है, यानी कि Animate CC नया वर्जन है और Adobe Flash C X six पुराना वर्जन है। दोनों में एक जैसा ही काम होता है, बस विंडो सेवन एट में Animate CC सपोर्ट नहीं करता। इसीलिए अगर आपके पास विंडो सेवन एट है तो आप फ्लैश सी एक्स सिक्स इंस्टॉल कर ले, और अगर आपके पास विंडो टेन है तो आप Animate CC 2021 इंस्टॉल कर ले। तो अगर आपको पता करना है कि आपके कंप्यूटर में कौन सा विंडो है तो उसके लिए यहाँ पर दिस पीसी के ऊपर राइट क्लिक करेंगे और प्रॉपर्टीज़ के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो सेटिंग्स ओपन हो जाती है। यहाँ पे आपके विंडो से रिलेटेड सारे इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो यहाँ पे नीचे साइड में विंडो स्पेसिफिकेशन मिल जाती है, वहाँ पे आपको एडिशन के पास विंडो टेन लिखा हुआ दिख रहा होगा। तो इस तरह से आप पता कर सकते हैं कि आपका कौन सा विंडो है। तो आइए इस क्लास नंबर टू को स्टार्ट करते हैं और सॉफ्टवेयर के बेसिक नॉलेज के बारे में जानते हैं।
तो
सबसे पहले टाइप here to search के ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ पे टाइप करेंगे Animate CC. Animate CC को ओपन करेंगे। तो अगर आप इस सॉफ्टवेयर को पहली बार इंस्टॉल करेंगे तो ये ओपन होने में थोड़ा टाइम लगेगा, तो कुछ देर वेट करना है। तो ये Animate CC सॉफ्टवेयर ओपन हो गई है। तो अब सबसे पहले आपको नीचे साइड में Animate CC सॉफ्टवेयर के आइकन पे राइट क्लिक करना है और यहाँ पर पिन टू टेक्स्ट बार के ऑप्शन पे क्लिक करना है। ऐसा करने से आपको बार-बार टाइप टू हेयर पर सर्च करना नहीं पड़ेगा। यहाँ पर ये सॉफ्टवेयर पिन हो जाएगी। और अब आप सीधे Animate CC के आइकन पे क्लिक करके Animate CC ऐप को डायरेक्ट ओपन कर पाएंगे। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, जैसे ही आप इस सॉफ्टवेयर को पहली बार ओपन करते हैं तो ये ऐसा ब्लैंक दिखाई देगा। तो आपको यहाँ ऊपर साइड में फाइल के ऑप्शन पे क्लिक करना है। फाइल पे क्लिक करने के बाद न्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप न्यू पे क्लिक करेंगे तो आपको इस तरह से इंटरफेस शो होगा। तो यहाँ पर कैरेक्टर एनिमेशन के अंदर चार प्रीसेट दिया हुआ है, तो आपको फुल एचडी को सेलेक्ट करना है।
और फिर यहाँ पर आती है फ्रेम रेट, यानी कि एक सेकेंड के अंदर कितने फ्रेम होने चाहिए। तो हमें एक सेकेंड के अंदर 30 फ्रेम रेट ही रखना है। एक्शन स्क्रिप्ट 3.0 ही रखना है। इसके बाद Create के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो Create पे क्लिक करने के बाद ये थोड़ा सा लोड होता है, तो इसे लोड होने देते हैं। तो ये जो हमारा सॉफ्टवेयर है Animate cc, ये पूरे तरीके से ओपन हो चुका है। तो यहाँ पर हम लोग इसका वर्क स्पेस सेट करना सीखेंगे, यानी कि इसका जो टाइमलाइन है जो कि नीचे के साइड में है उसे हम ऊपर के साइड में कैसे करेंगे। तो वर्क स्पेस को सेट करने के लिए ऊपर साइड में विंडो के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद नीचे साइड में लास्ट में वर्क स्पेस पे क्लिक करेंगे और क्लासिक के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो टाइमलाइन था वो ऊपर के साइड हो चुका है। तो आपको भी Animate cc सॉफ्टवेयर में सबसे पहले वर्क स्पेस को सेट कर लेना है। विंडो में जाकर वर्क स्पेस में जाकर क्लासिक के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो आज की क्लास नंबर टू में हमने वर्क स्पेस को सेट करना सीखा है। तो आइए अब मिलते हैं क्लास नंबर थ्री में, जिसमें हम आपको बताएंगे इस सॉफ्टवेयर के टूल्स के बारे में।